नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, diamondcomics में chacha chaudhary की इस शानदार कॉमिक्स को शुरू करते हैं, जिसका नाम है chacha chaudhary aur yudhisthir ka mukut। आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ कुछ इस तरह का है, देख सकते हैं। तो चलिए इसकी पहली स्टोरी को शुरू करते हैं, जिसका नाम है yudhisthir ka mukut। बीनी, तुमने टेलीफोन का रिसीवर उठाकर क्यों रख दिया ताकि कोई तुम्हारे खाने में विघ्न ना डाले? तुम दिन रात दूसरों के कामों में उलझे रहते हो, बदले में क्या मिला? मिनिस्टर की सीट या गवर्नर का पद? मुझे क्यों नकारा बनाने का सोच रही हो? मैं किसी को आज तुम्हारे पास नहीं आने दूंगी ताकि खाना तो चैन से खा सको। चाची, आज की खीर लाजवाब बनी है, थोड़ी और मिलेगी? साबू, अगर मैं दरवाज़ा छोड़कर अंदर खीर लेने गई तो कोई आ टपकेगा और तुम्हारे चाचा को खाना छोड़कर उसके साथ जाना पड़ेगा। कार को वही बाहर रोको। क्या chacha chaudhary का घर यही है? हाँ, मगर आखिर तुम लोगों ने मेरे पति को क्या समझ रखा है? कोई भी आता है उसे अपने साथ ले जाता है। मशीन को भी थोड़ी देर के लिए बंद किया जाता है। मेरी बात तो सुनिए। मैं कुछ सुनना नहीं चाहती। अगर तुम्हारी कोई समस्या हो या चोर डकैती हो गई हो तो सरकार के पास जाओ, पुलिस किस लिए है? आप गलत समझ रही हैं। चाची, उसकी बात तो सुन लो। शहर की नागरिक समिति ने chacha chaudhary को सर्वश्रेष्ठ नागरिक चुना है और विश्व में एक हफ्ता तक की कहीं भी छुट्टियां मनाने के लिए हवाई जहाज दिया है। ये रहा अथॉरिटी लेटर, मेरा काम खत्म। पता नहीं कैसे कैसे बेवकूफ लोग भरे पड़े हैं इस संसार में। चाचा जी एक हफ्ता तक मौज मस्त चाचा जी एक हफ्ता तक मौज मस्ती मनाने के लिए छुट्टियां, क्या ये सच है? भगवान, तुम भी हमारे साथ चलोगी? अगर मैं चली गई तो पीछे से तुम्हें जो पूछने आएंगे उन्हें जवाब कौन देगा? तुम दोनों जाओ। चल भाई साबू, कहीं विदेश में घूम ले। नागरिक समिति ने हमारे लिए जहाज अच्छा चुना है, बस मेरे बैठने की सीट नहीं बनवाई। वाह, शहर की गर्मी से निकलकर आसमान की ठंडी हवा में कुछ राहत मिली। आसमान साफ है, जहाज के कलपुर्जे सही काम कर रहे हैं। मैं हवाई जहाज को हाईजैक कर रहा हूँ। ये जहाज तो मेरे और साबू के लिए है, तुम तीसरे कहाँ से आ गए? तुम्हारे जहाज में सवार होने से पहले ही मैं जहाज में छिप गया था। बस हाईजैकर को ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए। अगर जान की खैर चाहते हो तो जहाज को मॉरिशस की तरफ मोड़ लो। मगर हम मॉरिशस ही जा रहे हैं। ओह, मैं गलत जहाज पर बैठ गया।
हेलो, मॉरिशस पुलिस, मैं chacha chaudhary बोल रहा हूँ। हमारे जहाज़ पर एक हाईजैकर है, आप उसके लिए हथकड़ी तैयार रखिए। उधर हिंदुस्तान में एक जगह उस कार में डाकू भुप्पा है। रफ्तार तेज करो, उसे पकड़ना है। धाए धाए गोलियों ने उसके पीछे के दोनों टायर भेद दिए। शुक्र है पास ही घना जंगल है। सर, भुप्पा घने जंगल में घुस गया है, वहां उसका पीछा करना मुश्किल है। ठीक है, वापस चलो। मैं पुलिस को चकमा देने में कामयाब रहा, बाल बाल बच गया। प्यास से गला सूख रहा है, अगर मुझे पानी ना मिला तो मर जाऊंगा। शायद उस खंडहर में कोई हो जो मुझे पानी दे। पानी, पानी। और फिर वहां एक साधु ने उस डाकू को पानी पिलाया। आराम से खाओ, यहाँ किसी किस्म का डर नहीं है। मैं बहुत दिनों का भूखा हूँ। वो मूर्ति पत्थर की है, पर उसके सिर पर रखा मुकुट सोने और कीमती हारों का है। और फिर वो डाकू उस मूर्ति से वो मुकुट को उतार लेता है। चोरी करना पाप है। बुढ़े, रास्ते से हट जा। अगर तुमने मुझे पानी और भोजन ना दिया होता तो मैं तुम्हें मार देता। इतिहास वेता प्रोफेसर नक्श नक्शबोरन इस मुकुट की असली कीमत बताएगा। प्रोफेसर नक्शबोरन। प्रोफेसर, देखो मैं क्या लाया। इस पर पाए गए चिन्हों से पता चलता है कि ये बर्तन चीन के कन्फ्यूशियस के काल का है। इस मुकुट को मैंने पहले कहीं देखा है। नामुमकिन, उस जंगल में आज तक बाहरी आदमी कोई नहीं पहुंचा। ठहरो एक मिनट, क्या तुम इस मूर्ति के सिर से मुकुट उतार कर लाए हो? हाँ प्रोफेसर, ये मूर्ति महाराजा yudhisthir की है और ये मुकुट महाभारत के समय का है। प्रोफेसर, बताओ ये मुकुट कितने मूल्य का होगा? ये ऐतिहासिक वस्तु है, तीन से पाँच अरब रुपए इसका मूल्य आंका जा सकता है। उधर घने जंगल में आज फूल मुरझाए और पेड़ पौधे उदास क्यों हैं? आचार्य, आप स्वस्थ नहीं लगते। अलखना अलखानंद, yudhisthir का मुकुट चोरी हो गया है, यही मेरे संताप का कारण है। जब तक वो मुकुट वापस लाकर जब तक वो मुकुट वापस लाकर उस मूर्ति पर नहीं रख दिया जाता, मैं अन्न जल ग्रहण नहीं करूंगा। ऐसी प्रतिज्ञा ना करिए आचार्य, उसे खोज कर ले आएंगे। अगर उसे कोई खोज सकता है तो केवल एक व्यक्ति, chacha chaudhary. मुझे बिना समय खोए chacha chaudhary के पास जाना है।
महाराज, रुकिए, मैं भिक्षा लेकर आती हूँ। माता, आटे की नहीं, मैं yudhisthir के मुकुट की भिक्षा लेने आया हूँ। मुझे chacha chaudhary से मिलवा दो। मॉरिशस के समुद्र में। साबू, तुम्हें खींचने के लिए मैंने इस बोट में स्पेशल पावरफुल इंजन लगवाया है, लेकिन रस्सी स्पेशल नहीं लगवाई। ओह, वो टूट गई। छपाक। छुट्टियां खूब मजे की बीत रही है। मैंने होटल को तुम्हारे लंच के लिए साठ पूड़ियाँ, छः किलो पुलाव, चार किलो दही, तीन किलो आलू मटर, आठ किलो खीर और तीस पैंतीस पापड़ों का ऑर्डर दे दिया था। साहब, भारत से आपका फोन। हेलो बिनी, फौरन भारत चले आओ। अगर वो मुकुट राष्ट्रीय धरोहर ना होता तो मैं अपने पति और साबू को छुट्टियों से वापस ना बुलाती और chacha chaudhary वापस अपने देश को चल पड़ता है। कभी सोचा भी ना था कि मौज मस्ती के दिन इतनी जल्दी खत्म हो जाएंगे। chacha chaudhary के निवास स्थान पर अलखानंद, तुम्हारी दास्तान सुन ली। हम आचार्य जी को मरने नहीं देंगे। yudhisthir का मुकुट वापस आएगा। चाचा जी, मसला पेचीदा है, हम डाकू को पहचान नहीं सकते, पता नहीं वो कहाँ होगा। साबू, उलझनों को सुलझाना हमारा काम है, आओ। chacha chaudhary, आप पुलिस हेडक्वार्टर्स में? मैं खुद आपके पास आ गया होता। पुलिस कमिश्नर साहब, मेरा काम पुलिस स्टेशन पर ही हो सकता है। शहर के चोर उचक्कों की फोटो और उनकी आदतों की जानकारी लेनी है। आइए। पहला नीबा चरस और गांजे का स्मगलिंग करता है। दूसरा गोसो बैंक को लूटता है। तीसरा भुप्पा ऐतिहासिक वस्तुओं की चोरी करता है। बस मुझे इसी की तलाश है। भुप्पा ने ऐसा मुकुट चुराया है जिसके साथ देश के करोड़ों लोगों की भावनाएं जुड़ी है। उसे गिरफ्तार करना चाहिए। पुरातत्ववेत्ता नक्श बोरन के निवास पर चलिए। क्यों? भुप्पा चोर है, वो ऐतिहासिक वस्तु का मूल्यांकन जरूर कराना चाहेगा और ये काम नक्श बोरन से ज्यादा बेहतर कोई दूसरा नहीं कर सकता। प्रोफेसर नक्श बोरन। भुप्पा मुकुट को विदेश ले जाना चाहता था, मैंने रोका, उसने मुझे गोली मार दी। वो मेरी सफ़ेद वैन जिसका number zero triple zero three है वो ले गया है, वो मर गया। कमिश्नर साहब, एयरपोर्ट को चलो। वो चोर जल्दी से बहुमूल्य मुकुट को देश से बाहर ले जाना चाहेगा। हम उसे रास्ते में ही गिरफ्तार कर लेंगे। आगे एक वैन जिसका विवरण प्रोफेसर ने दिया था जाती दिखाई दे रही है। कार और पास लाओ ताकि मैं वैन का नंबर पढ़ सकूं। पुलिस, मुझे रफ्तार तेज करनी चाहिए। ये वही है। ओह, कमबख्त भेड़ों का झुंड कहाँ से आ गया? वैन नजर से गायब हो गई। साबू, वो वैन अगले पुल से गुजरेगी। तुम शॉर्टकट से नदी पार करके उसे रोक सकते हो।
नदी पार नदी पार सड़क पर मैं पहले पहुँच जाऊँगा। रोको, हैं? मुझे चकमा देकर निकल गया। चूहे, इस कनस्तर को तुम ज़्यादा दूर तक नहीं ले जा सकते। आ, मैं ठीक समय पर टनल के अगले द्वार तक, अगले द्वार पर पहुँच गया। धप। रास्ता छोड़ दो, वरना भूपा ने एक्सेलेटर पूरा का पूरा दबा दिया। अब तुम्हारी वैन एक सेंटीमीटर भी आगे नहीं बढ़ सकती। साबू डाकू की गाड़ी को पकड़ने में कामयाब रहा। उसे जो काम दिया जाए वो उसे पूरा करता है। ओह, वैन टनल में घुस गई। पुलिस कमिश्नर ने वैन की खिड़की में देखा। महाराज, yudhisthir के मुकुट को प्रणाम। chacha chaudhary, अब आप जाइए, बाकी काम पुलिस का है। अभी नहीं, कहीं डाकू बेवकूफ़ न बना दे। इसलिए बेहतर होगा कि आप हेडक्वार्टर से पुलिस फोर्स बुला लें। ठीक है। हेलो, पुलिस के कुछ जवान फौरन आ जाएँ, जल्दी सवार हो जाओ। लीजिए, पुलिस बल आ गया, अब हम निश्चिंत होकर जा सकते हैं। चल भाई साबू, घर जाकर टीवी सीरियल देखी जाए। भुप्पा, आगे पीछे पुलिस की गाड़ियां होंगी, तुम बीच में चलोगे, अपनी वैन रिवर्स करो। करता हूँ। रोको, रिवर्स करते हुए तुम्हारी वैन हमारी गाड़ी से टकरा गई है। धड़ाक। माफ कीजिएगा, वैन को आगे करता हूँ। धड़ाक। भुप्पा, तुमने वैन को मेरी कार में दे मारा। डाकू भुप्पा वैन को साइड से काटता है और तेजी से आगे ले जाता है। रुको, भुप्पा भाग रहा है, उसको पकड़ो। तेज रफ्तार से भागती हुई वैन के पीछे पुलिस की गाड़ियां लग जाती है। इस मुकुट के लिए अगर मुझे जान से भी हाथ धोना पड़े तो अफसोस नहीं होगा। भुप्पा को पकड़ना चिड़िया पकड़ने के बराबर नहीं, पुलिस को यह समझना चाहिए। पुलिस की गाड़ियां बाएं जाने की बजाय सीधे निकल गई। अगर हाथ में आया हुआ कैदी निकल गया तो बहुत बुरा होगा। आगे तो रास्ता ही नहीं है, सत्यानाश। उधर भुप्पा की वैन बराबर रफ्तार बनाए हुए है। दूर तक पुलिस नहीं दिखाई दे रही है। प्लाईवुड के बक्सों को फैक्ट्री पहुंचाना है, मुझे समय पर पहुंच जाना चाहिए। जब तक भुप्पा सामने देखता है तब तक देर हो चुक देर हो चुकी होती है। धड़ाक। पुलिस से पीछा छुड़ाने में मैं कामयाब हुआ। दूर एक पुरानी इमारत दिखाई देती है, वे सब घर पर ही होंगे। भाई सामा, कोई आया है। बीला, छेद में देखो, कहीं पुलिस तो नहीं। अरे ये तो अपना बड़ा भाई भुप्पा है।
सामा, बीला, कैसे हो? बड़े भाई, इस बार तुम बहुत दिन घर से बाहर रहे, क्या पुलिस पीछे लग गई थी? इंद्रप्रस्थ में राजसूय यज्ञ बड़ी धूमधाम से हुआ, जिसमें अनेक राजा और ऋषि मुनि सम्मिलित हुए। भाई देखो, मैंने तुम्हारे पीछे से बैंक लूटा, जिसमें बड़ी रकम हाथ लगी। मैंने एक सेठ के बेटे का अपहरण किया, जिसके बदले में ये जेवरात और धन मिला। बुरे काम छोड़ दो, मुझे शर्म आती है तुम्हें अपने बेटे कहते हुए। बुढ़िया बुढ़ापे में सठिया गई है, उसकी बातों की परवाह ना करो। भाई भूपा, तुम क्या लाए हो? ये अनमोल रत्न, राजा yudhisthir ka mukut। इसका सोना हजारों रुपये का होगा, इसमें जड़े हीरे मोती लाखों में बिकेंगे। मूर्खों, ये ऐतिहासिक मुकुट उससे कहीं ज़्यादा मूल्यवान है। मैं इसे विदेश में ले जाकर खरबों में बेचूंगा और धन्यवान धनवान हो जाऊंगा। भाई, अगर तुम इजाज़त दो तो मैं इसे एक बार अपने सिर पर रख लूं, क्यों नहीं? <laughs> कैसा लगता हूँ? <laughs> तभी बीला के मस्तिष्क में तनाव बढ़ता है। उसे लगता है जैसे शक्तिशाली बिजली का करंट उसके सिर में फिर गया। वो असहाय मूर्ति की तरह हो जाता है। कोई देवी शक्ति उसे उड़ाकर ले जा रही होती थी। कोई दैवी शक्ति उसे उड़ाकर ले जा रही थी। वो सैकड़ों प्रकाश वर्ष दूर अंतरिक्ष में एक लाचार ग्रह की तरह घूम रहा है। पीड़ा से उसका शरीर टूटता है। बीला, वो मर गया है। ऐसा क्यों हुआ? क्या yudhisthir जैसा धर्मात्मा और ज्ञानी राजा का मुकुट धारण करने की बीला में योग्यता थी? जब कोई कपटी ऐसा करेगा तो परिणाम यही होगा। ये केवल वहम है, मैं इसे नहीं मानता। मैं इस मुकुट को पहनता हूँ। देखो, मुझे कुछ नहीं हुआ। एक बेजान मुकुट मेरा क्या बिगाड़ सकता है? ओह, मेरा मस्तिष्क में ज्वालामुखी की गर्मी फूट निकली है। भाई सामा, उठो, लगता है ये भी मर गया। मेरा कहा मानो, मुकुट को जहां से लाए हो उसे वहां पहुंचा दो। दूसरे दिन chacha chaudhary के निवास पर। साबू ट्रांजिस्टर साबू ट्रांजिस्टर सुनना बंद कर और जाने की तैयारी कर लो। कहाँ चाचा जी? हमें पुलिस हेडक्वार्टर्स जाना होगा। ऐतिहासिक मुकुट चोरी, डाकू पुलिस के चुंगल से भागा। इससे पहले कि और सनसनी फैले, हमें पवित्र मुकुट बरामद करना होगा। जनता बेचैन हो उठेगी। उम्मीद है पुलिस ऑफिसर आ गए होंगे। हमें अफसोस है, हमारी चूक से भुप्पा भाग निकला, लेकिन अब हम उसे कहाँ खोजेंगे? हमारे गुप्तचर शहर में चारों तरफ फैले हुए हैं, वे उसका पता लगा लेंगे। तभी एक पुलिस गुप्तचर आता है। भुप्पा की वैन को दक्षिण में शहर के बाहर एक पुराने मकान के बाहर खड़ा पाया गया है। बस काफी है, सिपाहियों मेरे साथ आओ।
हम उसे धर दबोचेंगे। उधर भुप्पा के घर, ये घटनाएं मुझे विचलित नहीं कर सकती। मैं इस मुकुट को विदेश ले जाऊंगा। इससे पहले कि पुलिस आ जाए, मुझे ये जगह छोड़ देनी चाहिए। भुप्पा की बहन, वो भाग रहा है। चाचा जी, आप बेफिक्र रहिए, इस बार भूल नहीं होगी। पुलिस मेरे पीछे लग गई है, लेकिन मैं इनके हाथ नहीं आने वाला। एयरपोर्ट पास ही है। सत्यानाश, पेट्रोल खत्म हो गया। मैं इस घर में शरण ले सकता हूँ। आप कौन है? दरवाज़ा क्यों बंद किया? लड़की जरा भी बोली तो जान से हाथ धो बैठूगी। वो इस मकान के अंदर गया है। भुप्पा, तुम चारों तरफ से घिर गए हो, अपने आप को कानून के हवाले कर दो। कमिश्नर साहब, मेरा जवाब सुनो। अगर मुझे हवाई जहाज से इस देश से बाहर ना जाने दिया तो मैं इस लड़की को गोली मार दूंगा। मैं तुम्हें आधे घंटे का समय देता हूँ। मैं मकान का दरवाज़ा तोड़कर उस चूहे को कुचल डालता हूँ। साबू, रुको, ये वक्त गुस्सा करने का नहीं, विवेक से काम लेने का है। चाचा जी, अब क्या करना चाहिए? कमिश्नर साहब, इस समय एक इंसान की ज़िंदगी खतरे में है, हमें भुप्पा की शर्त मान लेनी चाहिए। बैठिए, एयरपोर्ट जाकर भुप्पा के लिए हवाई जहाज़ का प्रबंध करना है। चाचा जी, मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप एक बदमाश के आगे घुटने टेक देंगे। वक्त की नाजुकता वक्त की नाजुकता की यही मांग है। कैप्टन, एक आदमी को देश से बाहर ले जाना है। जहाज नंबर एक सी जहाज नंबर एक सी वन वन फाइव तैयार है, मैं उसे उड़ाकर ले जाऊंगा। कमिश्नर साहब, मैं यहाँ कैप्टन से बातें करता हूँ, आप जाकर भुप्पा को ले आइए। ठीक नहीं आदमी, तुम हार तो मान ही चुके हो, वहाँ तुम्हारे ना होने से क्या फर्क पड़ता है। उधर, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, मुझे छोड़ दो। तुम मेरी जीत की गोटी हो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता। भुप्पा, हवाई जहाज तैयार है, तुम देश से बाहर जा सकते हो। डाकू बाहर आता है। चलो, जब तक मैं सुरक्षित हवाई जहाज तक ना पहुंच जाऊं, तुम मेरी कैदी रहोगी। कोई सोच भी नहीं सकता कि एक पुलिस ऑफिसर खुद एक डाकू को सुरक्षित जगह पर ले जाएगा। लंबू, तुम क्यों पीछे आ रहे हो? ताकि मौका मिलते ही तुम्हारी गर्दन मरोड़ सकूं। <laughs> वो चांस कभी नहीं मिलेगा। एयरपोर्ट पहुंचने पर भुप्पा, तुम्हें ले जाने के लिए जहाज तैयार है, चलो। डाकू मेरे सामने जा रहा है और मैं कुछ कर भी नहीं पा रहा। मैं इतना मजबूर कभी नहीं हुआ। लड़की, अब तुम जा सकती हो, मैं तुम्हें आज़ाद करता हूँ। मैं yudhisthir का मुकुट लेकर विदेश जा रहा हूँ, तुम आखिरी बार इसके दर्शन कर लो।
<laughs> इसे देख लो, बस प्रदर्शन हो चुका, अब इसे मुझे दे दो। सर ठाए ठाए, लाल पगड़ी वाले मुकुट वापस कर दो, वरना मैं तुम्हें मार डालूँगा। जहाज़ के अंदर, कहो कैप्टन कहो कैप्टन, कैसी रही? चौधरी साहब, भला आपका प्लान फेल हो सकता है? chacha chaudhary का दिमाग कंप्यूटर से तेज चलता है। भोपा, तुम घिर गए। खबरदार, जो कोई मेरे करीब आया, मैं उसे गोलियों से भून दूँगा। जब टिड्डी की मौत आती है तो वो फुदकने लगती है। धाएँ धाएँ, तुम उस लाल पगड़ी वाले के साथी हो जो मुकुट उड़ा ले गया है। मैं तुम्हें मारकर बदला लूँगा। एक गोली साबू का कंधा चीरती हुई निकल जाती है। बस काफी पटाखे चला जला चला चुके। मैं तुम्हें मसल कर मार डालूँगा। नहीं साबू, उसे हमारे हवाले कर दो, उसे कानून सजा देगा। तो कमिश्नर साहब, संभालिए इसे। लड़की को उसके निवास स्थान पर छोड़कर हम पुलिस हेडक्वार्टर्स जाएँगे। उधर एक सी वन वन फाइव जहाज पर चौधरी, अब हमें कहाँ जाना है? कैप्टन, शहर के पूर्व में घना जंगल है, वहाँ हजारों साल पुराना एक मंदिर है, हमें वहाँ जाना है। लेकिन चौधरी, जंगल में जहाज का उतरना नामुमकिन है, पर वहाँ वन के शुरू में पक्की सड़क है। सड़क पर कैप्टन जहाज को उतारता है। धन्यवाद धन्यवाद कैप्टन। इसी घने जंगल के बीचों बीच वो पुराना मंदिर है जहां से ये मुकुट चुराया गया था। काफी देर तक चलने के बाद ये वही जगह है। ऐतिहासिक मुकुट वापस yudhisthir के मूर्ति के सिर पर रख दिया जाता है। इसी के साथ ये कहानी यहीं खत्म होती है। तो चलिए chacha chaudhary की एक और स्टोरी को शुरू करते हैं, जिसका नाम है एशियाड का धावक। इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर। नींबू चक, दस रुपये उधार देना, आजकल बड़ी कड़की है। अरे एक तेज धावक होते हुए भी तुम्हारे पास पैसों की कमी रहती है। दौड़ का अमीरी से क्या ताल्लुक है? तुम अपने गुणों है तुम अपने गुण से पैसा पैदा कर सकते हो। वो लाल पगड़ी वाला नोट गिन रहा है, उन्हें छीन कर भाग जाओ। वो तुम जितना वो तुम जितना तेज नहीं दौड़ सकता। आइडिया तो अच्छा है। बयासी, तिरासी, चौरासी। साहब जरा सौ के छुट्टे देना। ये लो छुट्टे नोट। धन्यवाद। अरे पर तुमने मुझे सौ का नोट नहीं दिया, वो तुम्हें नहीं मिलेगा। फिजूल में मेरे पीछे भागकर समय क्यों बर्बाद करते हो? मैं तुम्हारे हाथ नहीं आ सकता। मैं तेज दौड़े में मैं तेज दौड़ने में एशिया एशियाड का गोल्ड मेडलिस्ट हूँ।
मैं तुम्हें पकड़ने के लिए नहीं दौड़ रहा। फिर मैंने तुम्हें निन्यानवे रुपए दिए हैं, सवा नोट देने के लिए मैं आ रहा हूँ। और फिर ये सुनकर वो रुक जाता है। लाओ, सचमुच तुम बहुत ईमानदार आदमी हो। अगर मैं भाग जाता तो एक रुपए का नुकसान हो जाता। अरे chacha chaudhary को यहाँ होना चाहिए था, वो रहे वे। chacha chaudhary जी, मैंने आपको चेक दिया था, आप मेरे सेविंग अकाउंट से सौ रुपया ले आइए। सौ रुपये ले आए? लाइए, वे कहाँ हैं? मैं बैंक से तुम्हारे रुपए ले आया था, लेकिन वो आदमी उन्हें छीनकर भाग खड़ा हुआ। बस उससे रुपए वसूल करना मेरा काम है। मेरे पीछे क्यों भाग रहे हो? तुम्हारे पास जो रुपए हैं वे मेरे हैं। क्यों फुजिल में थकते हो? तुम मुझे नहीं पकड़ सकते। जानते नहीं, तेज दौड़ने में मैं एशियाड का गोल्ड मेडलिस्ट हूँ। ये तुम्हें पकड़ लेगा क्योंकि ये ओलंपिक क्योंकि ये ओलंपिक्स का गोल्ड मेडलिस्ट धावक है। उसके साथ ही मैं ब्लैक बेल्ट कराटे चैंपियन भी हूँ। कहो तो एक दो हाथ दिखाऊं? नहीं। जब मैं तुम्हें एक रुपया देने के लिए पीछे आया पीछे आया था तो मैं तुम्हें तब तक रोकना चाहता था जब तक कि ये ओलंपिक्स का एथलीट ओलंपिक्स का एथलीट ना आ जाए। तो ये स्टोरी यही खत्म होती है। तो मिलेंगे आपसे एक और नई कॉमिक्स में, तब तक के लिए बाय। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और जहां इस वीडियो की ज़रूरत हो वहां इसको शेयर ज़रूर कर देना। Thanks for watching my videos.